Film Fair Award में इस बार का नजारा कुछ और ही था नमस्कार मैं हूँ मधुर जैन Ground Reporter के एक खास एपिसोड से आप लोगों के साथ Film Fair Award में इस बार का नजारा कई बार से अलग था बीती रात इस Award function में Bollywood Stars ने अपना जल्बा विखेरा इस मोके पर Film Industry से जोड़े हुए तमाम लोगों को सम्मानित भी किया गया Best Actor Male Award गया रनवीर कपूर को और Best Actress Female Award आलिया भट ने जीता पिछले साल की बहतरीन फिल्मों में से एक रही फिल्म राजी और इस फिल्म की डारेक्टर मेगना गुलजार ने जीता Best Director का Award इस खास मोके पर आलिया भट को जब Best Actress का Award दिया जा रहा था तो वो इस्टेज पर भावुख हो गई उन्होंने स्टेज पर एक स्पीच दी इसमें उन्होंने रनवीर कपूर का जिक्र किया और उन्हों I Love You भी बोल दिया आलिया भट ने स्टेज पर अपनी डारेक्टर मेगना के लिए कहा मेगना मेरे लिए राजी तुम हो इसमें तुम्हारा खून और पसीना है और एक्टर विक्की कोशल के लिए कहा विक्की तुम्हारे बिना ये फिल्म कभी पूरी नहीं हो सकती थी मेरे लिए मेरे मेंटर होने के नाते करन जोहर और मेरे पापा का थैंक्स आज की रात उन सभी के लिए मेरे खास लोगों के लिए लव यू तो ये कहा आलिया भट ने वहीं जब बेस्ट एक्टर मेल के रोल के लिए रणवीर कपूर का नाम स्टेज से एनाउंस किया गया तो उन्होंने सबसे पहले आलिया भट को किस किया जो कि बिल्कुल उनके पास बैठी हुई थी और उसके बाद उन्होंने अपनी एक्स गल्फ्रेंड दीपी का पादु कौन को हग किया और अवर्ड लेने के लिए स्टेज पर चली गए इस अवर्ड फंक्शन में फिल्म जगत से जोड़ हुए बहुत सारे लोगों को सम्मानित किया गया जिसमें फिल्म संजू के लिए रनवीर कपूर सर को मिला बेस्ट एक्टर मेल का अवर्ड और बेस्ट फीमेल एक्टरेस रही फिल्म राजी के लिए आलिया भट क्रियेटिव कैटेगरी में बेस्ट एक्टर मेल का अवर्ड जीता खिलजी का रोल ने भाने वाले रनवीर सिंग जी ने और आयुश्मान खुराना ने अंधा धुन पिक्चर के लिए किरियेटिव कैटेगरी में बेस्ट फीमेल एक्टरेस रही नीना गुपता फिल्म बधाई हो के लिए और पॉपूलर च्वाइस कैटेगरी में बेस्ट फिल्म बनी राजी अनुवफ सिनहा सर को मिला बेस्ट इस्टोरी का अवार्ड फिल्म मुलक के लिए और बेस्ट स्क्रिप्ट डायलोग का अवार्ड मिला फिल्म बधाई हो के लिए और क्रियेटिव कैटेगरी में बेस्ट फिल्म बनी अंधा धुन Best Supporting Role Female सोरे का शीखरी ने जीता बदाई हो पिक्चर के लिए और Best Actor in Supporting Role का अवाड गया बिक्की कौशल फिल्म संजू के लिए और गजराज राव बदाई हो फिल्म के लिए और इशान खटरवने Best Debut Male Without the Clouds के लिए सारा आली खान को मिला Best Debut Female के दारनाफ फिल्म के लिए और अमर कौशिक रहे Best Debut Director फिल्म इस्तरी के लिए संजा लीला भनसाली को उनकी डारेक्ट की हुई फिल्म पदमवत में संगीत देने के लिए Best Music Director का अवाड दिया गया और Best गीतकार का पुरुषकार गुलजार सहब को फिल्म राजी के गीत एवतन के लिए मिला और अरिजी सिंग ने जीता राजी फिल्म के गाने एवतन के लिए Best Playback Singer का अवाड Best Female Singer का अवाड जीता श्रिया घोसाल ने अपने गाने घूमर के लिए और इसी के साथ श्रिया घोशाल एक मातर ऐसी फीमेल सिंगर बन गई जिन्होंने फिल्म पेर के लिए ये अवाड लगातार साथ बार जीता है नए म्यूजिक टैलेंट का आडी वर्मौन अवाड दिया गया निलादरी कुमार को बेस्ट बैग्राउंड स्कोर का अवाड फिल्म अंधाधुन फिल्म के लिए डैनियल जार्ज को दिया गया बेस्ट सिनेमेट ग्राफिक आवाड पंकच कुमार सहब को फिल्म तुमबाट के लिए वेस्ट वी एफेक्स का पुरुषकार फिल्म जीरो के लिए रेड चिलीस एंटर्टेन्मेंट कंपनी ने जीता जो की शारुक खान की कंपनी है संजे लीला भनसाली की फिल्म पद्मावत के लिए बेस्ट कॉरेग्राफी का अवार्ड जीता महेश मिद्या और जियती तॉमर जिन्होंने घूमर सौंग को कॉरेग्राफ किया है और बेस्ट कॉस्टियूम का अवार्ड जीता नंदिता दास की फिल्म मंटो के लिए शीतल बेस्ट प्रोडक्शन डिजाइनर का पुरुषकार तुमबाट फिल्म के लिए नितिन जिहानी और राजेस यादवसर को दिया गया और शॉट फिल्म की काटेग्रीज में वेजेताओं के नाम भी होशित किया गया जिसमें बेस्ट एक्टर मेल हुसाइन दलाल शेमलेस पिक शिरीराम रागवन के निर्देशन में बनी एक नेत्रहिन की मडर मिश्ट्री की कहानी अंधा धुन के लिए बेस्ट एडिटिंग का अवार्ड जीता पूजा लड़्डा सूर्ती ने अगर आपको भी एपिसोड पसंद आये तो हमारे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें इसी के साथ मैं आपका दोस्त मदर जैन आपसे लेता हूँ इजाज़त धन्यवाद